थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन वगैरह देखते हैं। मेरा ये मानना है कि जो income tax हम पढ़ने वाले हैं, तसल्ली से पढ़ना है इसे, बिल्कुल स्लो और पूरा डिटेल। बुक्स कौन सा लेना है वो मैं सारी चीजें बता दूंगा, नोट्स मैं खुद प्रोवाइड करूंगा आपको सारी चीजें, ठीक है ना। तो बिल्कुल तसल्ली से पढ़ेंगे। अब टैक्स के नाम से ना हमारे माइंड में, अगर मैं टैक्स की बात करूं तो टैक्स क्या है सर? टैक्स के नाम से हमारे दिमाग में दो बातें घूमती हैं यहाँ पे, ध्यान से समझना। अगर मैं टैक्स की बात करूं ना, तो जब से हमारे एज की हम बात करते हैं, जब से हमने सुनना चालू किया है, तो टैक्स में मैक्सिमम टाइम तक हमने जीएसटी वर्ड को सुना है। जीएसटी आ गया, जीएसटी लग गया, इस पे जीएसटी, इस पे जीएसटी, हमने मैक्सिमम टाइम तक सुना है ये, करेक्ट। तो हमारे माइंड में जब होता है ना कि टैक्स पढ़ने वाले हैं, तो कहीं ना कहीं बच्चों के माइंड में थॉट आता है कि अच्छा हमें जीएसटी की भी सारी जानकारी मिलेगी। जो दूसरा एस्पेक्ट टैक्स का होता है ना, वो कई बार हमारे दिमाग में नहीं आता। तो हम टैक्स की अगर बात करें तो टैक्स को दो कैटेगरी में बांटा गया है बेसिकली। सर दो कैटेगरी कौन-कौन से होते हैं हमारे जिसमें बांटा गया है? एक बांटा गया है हमारा डायरेक्ट टैक्स, सिंपल तरीके से हम समझेंगे, कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं, और एक इनडायरेक्ट टैक्स। एक डायरेक्ट टैक्स है सर हमारा और एक इनडायरेक्ट टैक्स है, एक इनडायरेक्ट टैक्स है। फर्क भी देखेंगे, फिर हमारे सिलेबस का कौन सा पार्ट है वो भी देखेंगे। पहले हम समझ लेते हैं सर डायरेक्ट टैक्स क्या होता है और इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है। जैसे अगर कोई भी पर्सन की मैं बात करूं, मान लो एक पर्सन है और इस पर्सन को टैक्स देना है, और एक मान लेते हैं हम गवर्नमेंट। सर गवर्नमेंट का मतलब है जिसके पास टैक्स का पैसा जाता है, ठीक है ना। अगर इस पर्सन ने डायरेक्टली इसको जमा करवाया टैक्स जाके और पेमेंट इसने किया है और डायरेक्टली किससे कनेक्टेड है, गवर्नमेंट से, तो इसे बोलते हैं डायरेक्ट टैक्स। मैं भी एग्जांपल भी लूंगा। दूसरा एग्जांपल देखिए, मान लेते हैं कि इस पर्सन ने टैक्स गवर्नमेंट के पास नहीं जमा करवाया, इस पर्सन ने मीडियोकर किसी को दे दिया कि भाई तू मेरा एक काम करना, टैक्स जमा करना। इसने पैसे किसको दिए, इसको, और इसने जमा कहां करवा दिया जाके, तो पैसा आप ही दोगे टैक्स का, लेकिन एक में देख रहे हो कि आप सीधा गवर्नमेंट को जाके दे रहे हो, और दूसरे में क्या देख रहे हो, आप सीधा गवर्नमेंट को जाके नहीं दे रहे। पहले कौन दे रहा है? पहले आपने किसी सामने मीडियोकर किसी व्यक्ति को दिया और वो व्यक्ति उसको दे रहा है। तो जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्स की बात करूं ना, तो जितने भी प्रोडक्ट आप परचेज करते हो तो उस प्रोडक्ट पे लिखा होता है इंक्लूसिव ऑल टैक्सेस, सुना होगा, including all taxes. Even though जो भी प्रोडक्ट आपने खरीदा होगा कई बार नोटिस किया होगा लिखा होता है। तो इसका मतलब सर सिंपल सी बात है, पेमेंट आप ही करोगे। दस रुपए का सामान था, उसके ऊपर दो रुपए का टैक्स लगा। चिप्स की बात कर लेते हैं, दस रुपए का चिप्स है, उस पर दो का, आपको बारह रुपए का एक चिप्स मिला, तो आपने दुकानदार को बारह रुपए दिए, ये दुकानदार है, और दुकानदार को बोल दिया आपने कि भाई जो मैंने तुझे पेमेंट किया है बारह रुपए, वो इंक्लूडिंग क्या है? तो दुकानदार क्या करेगा, दस रुपए अपने पास रखेगा और दो रुपए जो आपने दिया है किसको पहुंचा देगा। तो ये वाला टैक्स कौन सा, इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट टैक्स का मतलब ये होता है हमारा जीएसटी, जिसका नाम बदल दिया गया है गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स के नाम से। एक ये टैक्स है। एक ये होता है कि आपने मान लेते हैं आपकी सैलरी पांच लाख रुपए है या आपकी सैलरी दस लाख रुपए है, तो दस लाख रुपए सैलरी आपने कमाया है, इनकम जिसकी ज्यादा होगी उसको टैक्स देना पड़ता है सरकार को। तो अगर आपकी सैलरी दस लाख है तो आपको टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा गवर्नमेंट को। तो आप ऐसे नहीं बोलोगे अपने भाई को मेरी सैलरी दस लाख रुपए तू टैक्स पे कर दे, आपको ही पे करना पड़ेगा डायरेक्टली यहां पे। तो ये हो गया डायरेक्ट टैक्स, दैट इज इसको बोला जाता है income tax. यानी यहां पे देखा जाए ना तो आप ध्यान से देखना, जो ये वाला दस प्लस दो है ये तो खर्चे पे टैक्स है, इनकम पे थोड़ी है। सोचो आपने चिप्स लिया तो वो इनकम पे टैक्स थोड़ी है, वो किस पे टैक्स है, खर्चे पे। यानी सरकार देख लो कैसे आप लोगों के साथ काम करती है, इनकम कमाओगे तब भी टैक्स लेंगे और खर्चा करोगे तब भी टैक्स लेंगे, दोनों पे लेते हैं। फर्क ये है सर, जब खर्चा करोगे तो हम टैक्स का नाम बदल देंगे, जीएसटी के पॉइंट ऑफ व्यू से टैक्स लेंगे, और जब आप इनकम कमाओगे तो हम आपसे किससे लेंगे, डायरेक्ट टैक्स आपके घर पे आ जाएंगे और आपसे लेंगे किस नाम से, income tax. हमारे सिलेबस का मैंने पहले ही लिखा कि क्या नाम था सिलेबस का सर, सिलेबस का नाम था इनकम। तो हम जीएसटी के बारे में कुछ भी नहीं जानने वाले, जीएसटी हमारे अगले सेमेस्टर में आएगा। यानी ये दो प्रकार के टैक्स है, दो अलग-अलग सेमेस्टर में डिफाइन किया हुआ है। तो हम जो पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे सर, आपको पहले क्लियर पता होना चाहिए। कुछ बच्चे सोचते हैं कि सर आप जैसे कि हम जीएसटी माइंड में आता है कि जीएसटी नहीं पढ़ेंगे, नहीं सर जीएसटी पढ़ेंगे लेकिन बाद में, अभी हमारा सिलेबस का पार्ट नहीं है जीएसटी, अभी सिर्फ सिलेबस का पार्ट क्या है हमारा income tax, जिसको डायरेक्ट टैक्स कहते हैं। हमारे एग्जाम में ये 75 मार्क्स का आएगा पेपर, 100 नंबर का कोई पेपर नहीं होता, ये होता है 75 मार्क्स का। 15-15 नंबर के क्वेश्चंस आएंगे आपके बेसिकली, और, और में भी आपको चॉइस में मिलेगा। अब बात करते हैं सर ये जो टैक्स है हमारा income tax सब्जेक्ट, ये प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है या थ्योरेटिकल? बच्चा मेरे से हर बार पूछता है, मैं बोलता हूं मैं अभी जवाब नहीं दे पाऊंगा, जब कुछ क्लासेस सेशन हो जाएंगी आपके तब मैं जवाब दूंगा और आपको आपके आंसर खुद ही मिल जाएगा कि ये प्रैक्टिकल है या फिर थ्योरेटिकल। अब आपने बोला सर ये income tax है, ठीक है, यहां तक आपको क्लियर है पॉइंट कि हम क्या पढ़ने वाले हैं। आपने और आपने क्या, मैंने ही बोला कि सर ये income tax है, तो आपके इनकम के सोर्स में अगर पूछूं ना, इनकम कहां कहां से कमा सकते हो, तो सर इनकम कमा सकते हैं हम कहां कहां से? नंबर वन, जॉब करके कमा सकते हैं, है ना, यानी मैं सीधा बोलूं तो आप सैलरी से पैसा कमा सकते हो। मैं इसकी बात ही नहीं करूंगा सर, चर्चा ही करने का कोई फायदा नहीं है। GST, goods and service tax, इस तरीके से एक्ट आया, पहले सर्विस टैक्स हुआ करता था, वैट हुआ करता था, मतलब ही नहीं है, क्या फायदा है इसका डिस्कस करके। हमारा, हमारा मुद्दे का बात तो ये है, ठीक है ना। दूसरा, आप कहां से और पैसा कमा सकते हो? रेंट से कमा सकते हो ना, किराया, आपके पांच छह मकान है, वहां से किराया आ रहा है, कमा सकते हो, जिसको हम बोलते हैं हाउस प्रॉपर्टी। सर नंबर तीन, कहां से कमा सकते हो? क्या पता आप बिजनेस करते हो, तो बिजनेस के अंदर, यानी आपका मैं सिंपल लैंग्वेज में लिखूं तो बिजनेस इनकम। सर बिजनेस को दो पार्ट में हम लेके चलें, बिजनेस का मतलब हो सकता है कि आप गुड्स को बेचते होगे और हो सकता है आप सर्विस प्रोवाइड करते होगे, है ना, दोनों हो सकता है। जैसे मैं पढ़ा रहा हूं तो मेरी भी इनकम है, मेरी भी बिजनेस की इनकम है, लेकिन मैं गुड्स नहीं बेच रहा, सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूं। अब जहां दुकानदार पे जाते हो, कोई परचून की दुकान वाला है, वो भी पैसा कमा रहा है, इनकम कमा रहा है, दस रुपए का सामान बारह रुपए में बेच रहा है, दो रुपए कमाई कर रहा है, लेकिन वो गुड्स बेच के कर रहा है। चौथी इनकम की बात करें हमारी, कहां से हो सकता है? कैपिटल गेन हो सकता है। कैपिटल गेन को मैं थोड़ा और इजी लैंग्वेज में बोलूं तो सर क्या हो सकता है, ये आपका हो सकता है फिक्स एसेट्स। गवर्नमेंट की नजर आपकी हर चीजों पे है, फिक्स एसेट्स को आपने बेच खरीद के पैसा कमा लिया, होता है ना। आपके अगर देखा जाए आपके जितने भी मान लेते हैं पेरेंट्स थे, ग्रैंड पेरेंट्स थे, उन्होंने दस रुपए में एक बीघा की जमीन खरीदी होगी, आज दस लाख में बेच दी। तो सरकार बोलता है कोई बात नहीं, आप खरीदो बेचो, हमारा काम है आपके हर एक एक्टिविटी पे हम टैक्स लेंगे। तो मकान खरीदा, मकान बेच दिया, ज्वेलरी खरीदा, ज्वेलरी बेच दिया। ऐसा हो सकता है ना कि आपके फिक्स एसेट्स की बात कर रहा हूं, एसेट समझ रहे हो ना, तो उसके एसेट्स के ऊपर। तो ऐसे चीज को बोला गया सर जब फिक्स एसेट्स पे काम करेंगे तो कैपिटल गेन, इसको बोला जाता है कैपिटल एसेट्स को ना हम कैपिटल के नाम से भी जानेंगे income tax सब्जेक्ट में। कैपिटल गेन यानी कैपिटल गेन ना बोल के मैं सिर्फ प्रॉफिट बोल रहा हूं, अंडरस्टैंडिंग। पांचवा हो सकता है जो आपको याद नहीं आ रहा वो सारा कवर हो जाएगा पांचवे में। जैसे ब्याज से पैसा आ रहा है, जैसे लॉटरी लग गई आपकी, जैसे आपने गैम्बलिंग करा, कोई ताश वाश मटका उटका खेल लिया, आईपीएल में पैसा वैसा लगा लिया, वो भी इनकम है ना। सरकार कहीं भी नहीं छोड़ने वाली आपको, ठीक है ना। करते हैं लोग बात करते हैं भाई आईपीएल में पैसा लगा लिया, ट्रेंडिंग रहता है, अभी आईपीएल का एक फेस्टिवल बना दिया है। सरकार बोलती है आप कोई बात नहीं है, आप करो, हम आपसे पैसे लेंगे, टैक्स दो, ब्लैक मनी क्या रहेगा, व्हाइट रहेगा। ये हो सकता है। और क्या हो सकता है, बिटकॉइन बोल रहे हो, अदर सोर्स, यानी आपके इनकम कमाने के यही पांच जगह हैं और इसके अलावा आप कहीं से इनकम कमा ही नहीं सकते। तो हमें क्या समझना है सर, अगर हम सैलरी से पैसा कमाते हैं तो किस प्रकार हम टैक्स की कैलकुलेशन करेंगे। क्या हमें पांच लाख रुपए अगर सालाना सैलरी मिल रहा है तो पांच लाख पे सरकार को टैक्स दे देंगे तो कैसे देंगे, वो सिखाया जाएगा आपको इस चैप्टर में। दूसरा, आपका रेंटल इनकम आता है तो रेंटल इनकम पे टैक्स देना है। मैं एक एग्जांपल लेता हूं छोटा सा, आपका पचास हजार रुपए का रेंट आ रहा है, लेकिन किराएदार जो, जो मकान मालिक है, किराएदार बहुत सारे चीजें क्या करते हैं हमारे मकान के तोड़ फोड़ देते हैं, डैमेजेस कर देते हैं। तो पचास हजार का भाई किराया आया और पता चला बीस हजार रुपए तो खर्च ही हो गए। इनकम तो पचास है ना आपकी, तो क्या पचास पे टैक्स देंगे? वो सारी चीजें सीखेंगे कि जब रेंटल इनकम होता है उस पे कैसे टैक्स निकाला जाए। दो सोर्सेस हो गए, सोर्सेस बोल रहा हूं मैं, ठीक है ना। सोर्सेस के जगह पे मैं अच्छा वर्ड यूज करूं तो हेड वर्ड, मैं बहुत सारे वर्ड अभी चेंज करूंगा, हेड, ठीक है ना। बिजनेस इनकम आपको पता है कोई भी हो सकता है, टाटा अंबानी, अभी देखोगे सारे बिजनेस के अंदर जैसे स्टार्टअप स्टार्टअप कोई भी हो, सारे बिजनेस इनकम में आ गया। फिक्स एसेट्स कैपिटल गेन में आ गया। ये इन पांचों के पांचों इनकम को कैसे कैलकुलेट किया। अब ऐसा हो सकता है कि राम में बड़ा टैलेंट है, राम पांचों जगह से इनकम कमा रहा हो, सुबह सुबह जॉब कर लेता है, मकान भी तीन चार है, वहां से भी आ रहा है, बिजनेस भी करता है, शाम को कहीं ना कहीं दुकान पे भी बैठ रहा है ये, सुबह बिजनेस, इसके बाद प्रॉपर्टी का भी काम कर लेता है, दुकान पे आता है, कोई भी मकान चाहिए चलो मैं दिखाता हूं, मैं बिकवा देता हूं, ब्याज व्याज भी आ रहा है, सारे इनकम है। तो एग्जामिनर पूछेगा राम भैया ने ऐसे ऐसे इनकम कमाए हैं, राम को कितना टैक्स सरकार को भरना चाहिए बताइए, पंद्रह नंबर का क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या बनेगा वो चीज मैं बता रहा हूं। या राम सिर्फ जॉब करता है, उसकी सैलरी है, इतने रुपए कमाता है, उसके कितने टैक्स बनेंगे बताइए आप। या फिर राम ने घर खरीदा और घर बेचा और उसमें इतने पैसे कमाए, उसके ऊपर टैक्स बताइए। ये बताया जाएगा इसके अंदर। लेकिन एक मैं छोटा सा एग्जांपल पूछता हूं, मैं थोड़ा सा आ जाता हूं अकाउंट्स के ऊपर। अकाउंट्स के अंदर मेन क्या होता है, अकाउंट्स का ऑब्जेक्टिव की बात करें तो ऑब्जेक्टिव का काम है फाइंड प्रॉफिट एंड लॉस, यही ऑब्जेक्टिव है, मेन ऑब्जेक्टिव के फाइंड हमें क्या करना है, अपने बिजनेस का प्रॉफिट या लॉस फाइंड करना है। सर अगर आपको प्रॉफिट एंड लॉस फाइंड करना है तो क्यों सिखा रहे हो हमें जर्नल एंट्री, क्यों सिखा रहे हो हमें ट्रायल बैलेंस, क्यों सिखा रहे हो हमें डेप्रिसिएशन, क्यों सिखाते हो हमें उसके अलावा और भी चैप्टर जैसे ब्रांच अकाउंट, हमें तो प्रॉफिट एंड लॉस निकालना है ना, सब सीधा निकाल सकते हैं। तो क्योंकि इसको बहुत ही एक्यूरेट करने के लिए, ठीक से करने के लिए कुछ हेल्पिंग चैप्टर हैं। जितने भी चैप्टर है, चाहे रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर हो, चाहे बिल्स ऑफ एक्सचेंज हो, इसको हेल्पिंग चैप्टर है। ऐसे ही इस चैप्टर को, इस पांचों हेड को सपोर्ट करने के लिए बड़े सारे चैप्टर आ जाते हैं। ये पांच अपने आप में चैप्टर है। जब ये पांचों जगह से हम इनकम सीख जाएंगे, हमारा सिलेबस खत्म। ये पांचों क्या है, चैप्टर है। जब हम ये पांचों चैप्टर सीख जाएंगे, सिलेबस खत्म। लेकिन इस पांचों चैप्टर को तब तक नहीं सीख सकते जब तक इससे जुड़े हुए कुछ मिसलेनियस चैप्टर ना सीख जाओ। जैसे अगर कोई व्यक्ति एग्रीकल्चर से इनकम करता है, आपको पता है एग्रीकल्चर, किसान भारत के अंदर बहुत सेंसिटिव है। अभी देखा होगा, अभी आंदोलन वगैरह भी हुआ था, छब्बीस जनवरी को झंडा भी फहराया गया था। तो बहुत सेंसिटिव रहता है। तो इसके इनकम पे सरकार कई बार रूल बदलती रहती है, इस पर टैक्स लगाएं ना लगाएं, टैक्स लगाएं पता चला सरकार गिर गया, ये सारी चीजें। इसके बाद दूसरा, बहुत जगह से टैक्स चोरी की जाती है, clubbing of income, clubbing of income, बहुत जगह से टैक्स को चुराया जाता है। तो उस चोरी को किस तरीके से प्रोविजनिंग अप्लाई करके वो सीखेंगे क्लबिंग ऑफ इनकम। मैं चैप्टर के नंबर ही बता रहा हूं अभी। इसके बाद क्या सीखा जाएगा, और इसके बाद सीखा जाएगा setup and carry forward.
कैरी फॉरवर्ड। और क्या सीखा जाएगा सर इसके अंदर? देखिए पाँच चैप्टर ये अलग से हो गए, तीन ये हो गए, और क्या सीखा जाएगा? डिडक्शन। बस यही चैप्टर है हमारे income tax में जो हमें सीखने हैं। और प्लस हमारे लिए ये सब्जेक्ट बिल्कुल न्यू है, तो न्यू सब्जेक्ट है तो कुछ हमें सीखना पड़ेगा बेसिक टर्म। जैसे अकाउंट्स का, अगर मैं अपने अकाउंट्स इतना पढ़ा हुआ है, कैपिटल पूछूँ तो आपको अब लगेगा नॉर्मल बातें हैं, लेकिन जब आप ग्यारहवीं क्लास में आए थे तो बहुत बड़ी बात थी वो। आपको अगर पूछा जाए डेटर, तो अब लगेगा डेटर तो पता ही है क्या डेटर, लेकिन इलेवेंथ क्लास में डेटर पढ़ाने के लिए मुझे बहुत मेहनत करना पड़ता है। तो सेम इसके अंदर कुछ बेसिक टर्म्स है जिसे आपको सीखना पड़ेगा, जैसे असेसमेंट ईयर क्या होता है, प्रीवियस ईयर क्या होता है, हमारे इसके अंदर फैमिली का मतलब क्या होता है, यहाँ पे हमारे पर्सन का मतलब क्या है, अलग-अलग चीजों को हम सीखेंगे। इसके अंदर हर एक चीज सेक्शन वाइज है, हम अभी आएँगे इसके ऊपर। हर एक चीज किसके तरीके से है, एक सेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से। बच्चों का पूछना होता है क्या सर हम जब क्वेश्चंस को पढ़ते हैं या क्वेश्चन करते हैं क्या सेक्शन कोट करना जरूरी है? तो मेरा जवाब है नहीं। अगर सेक्शन याद है तो सेक्शन को कोट करिएगा, सेक्शन याद नहीं है तो कोई नीड नहीं है सेक्शन को कोट करने का। एक बात ध्यान रखिएगा, अगर आप सेक्शन लिखते हैं और अंदर की थ्योरी सारी ठीक लिखी है लेकिन सेक्शन नंबर गलत लिख दिया गलती से, तो आपको मार्क्स जीरो मिलेंगे। इस बात का ध्यान रखना है। तो सेक्शन में हम जब पढ़ेंगे ना तो सेक्शन पूरे याद हो जाएँगे हमें ऑटोमेटिकली। और मैं ये कह रहा हूं कुछ बच्चों का मानना है सेक्शन लिखना है या फिर नहीं लिखना है। टोटल हमारे इसके अंदर income tax के अंदर हम सारा income tax नहीं पढ़ेंगे, income tax का भी कुछ पोर्शन पढ़ने वाले, मान के चलो 90% पोर्शन पढ़ेंगे, 10% पोर्शन हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं होता। टोटल 298 सेक्शन है इसके अंदर, दो सौ अट्ठानवे सेक्शन है और 14 रूल है इसके अंदर, जो कि हमें अलग-अलग तरीके से पढ़ेंगे, बहुत सिंपल तरीके से, ठीक है। तो ये सारा का सारा मैंने क्या बताया, एक ओवरव्यू दिया। हमें इनडायरेक्ट टैक्स नहीं पढ़ना सर, हमें पढ़ना है income tax. income tax हम इनकम कहां कहां से कमाया जा सकता है, अर्निंग, ये सारे के सारे हेड्स है, इन्हीं को हम अच्छे से पढ़ लेंगे तो समझ जाएँगे। अब आप खुद समझ सकते हैं, मैं ये चैप्टर पहले स्टार्ट नहीं कर सकता, मुझे पहले क्या चैप्टर स्टार्ट करना है आपका बेसिक टर्म, और income tax कैसे बनाया जाता है उसके बारे में भी देखेंगे, ठीक है। ये तो बेसिक अबाउट है टर्म्स, अभी जब हमने सिलेबस को स्टार्ट नहीं किया, आपको टेंटेटिव मोटे-मोटे बातें पता चल गई। पेपर 75 का आएगा और कोई व्यक्ति इनकम कमाएगा, उस इनकम के ऊपर कैसे टैक्स लाइबिलिटी या टैक्सेबल इनकम या कैसे टैक्स कैलकुलेट किया जाता है वो सीखना है इसके अंदर, और उसके अंदर सारे हमें गवर्नमेंट के रूल एंड रेगुलेशन के अकॉर्डिंग सीखना है, वही रूल एंड रेगुलेशन हम इसके अंदर सीखने वाले हैं, ठीक है। आगे चलते हैं सर, ये income tax बनता कैसे है? हमारा income tax अगर आप देखोगे ना कभी गूगल करके देखोगे या अभी नहीं तो बाद में तो पता ही चलेगा, इसलिए मैं पहले बता देता हूं। income tax एक्ट है ये 1961, यानी ये income tax 1961 में बना लिया गया था। ये एक्ट जो होता है ना, जिस साल बनता है ना, जिस साल मेकिंग करते हैं इसको, वो ईयर हमेशा होता है ये। जैसे आपने कई बार पढ़ा होगा, अभी आपने शायद सेकंड में भी इंडस्ट्रियल लॉ था ना आपका, या कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट था ना शायद, उसके अंदर आपने देखा होगा कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट की बात करें, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट था हमारा, या फिर पार्टनरशिप एक्ट 1936 है। तो वो जो एक्ट लिखा होता है ना ये, तो एक मुद्दे की बात आती है, सर ये जो 1961 है ये तो बहुत पुरानी बातें हैं, और 1961 वाली बातें हम आज पढ़ेंगे, क्वेश्चन मार्क यहां लगता है। क्या तब से बदला नहीं है? नहीं, ये एक्ट जो है ना बन गया था 1961 में, और बनने के बाद अप्लाई हुआ था 1962 से, और तब से आज तक चला आ रहा है, लेकिन सबसे ज्यादा चेंजेस इसी में हुए हैं। कुछ लॉ को पढ़ने का तरीका भी पता होना चाहिए। जैसे पहले बनाया गया सेक्शन 1, फिर बनाया गया 2, फिर बनाया गया 3, फिर बनाया गया 4, ये सेक्शन है, ठीक है ना, 1 सेक्शन 1 2 3। अब बीच में लगा यार 1 पॉइंट को थोड़ा और बड़ा करना चाहिए, तो पता ही क्या करते हैं ये लोग, ये सब सेक्शन नहीं, 1A। जब भी आपका सेक्शन ऐसे दिखे ना आपको, तो आप समझ जाना ये नया सेक्शन इंसर्ट किया गया है। जो सब सेक्शन होता है ना, मान लेते हैं कि मैं सिंपल सा एग्जांपल लूं कि रामायण की बात करते हैं, रामायण में कौन-कौन से कैरेक्टर थे, तो रामायण में कैरेक्टर मान लेते हैं सेक्शन 1 में है, तो अब यहां पे 1 सब सेक्शन ए में राम को लिख दिया, 1 सब सेक्शन बी में सीता को लिख दिया, 1 सब सेक्शन सी में लक्ष्मण को लिख दिया। तो ये मतलब सेम कॉन्टेक्स्ट से लिखा जाता है, तब सब सेक्शन का यूज होता है, समझे बात। लेकिन मान लेते हैं कुछ चेंज करना है तो 1A फिर ये डालेगा वो सेक्शन। तो सेक्शन पढ़ने का तरीका भी हम देखेंगे सर, इसके अंदर सेक्शन कैसे पढ़ा जाता है। सर एक्ट क्या होता है इंडिया के अंदर पता है क्या, एक होता है राइट, हमारा हर चीजों का राइट है, आप देखते होगे ना कि राइट, हमारा राइट बोलने का अधिकार, ये अधिकार वो अधिकार, कहां से मिला आपको ये राइट?
कहां से मिला? फंडामेंटल राइट्स बोलते हैं ना, कहां से मिला, किसने दिया आपको ये? कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया। कॉन्स्टिट्यूशन किसने बनाया? अंबेडकर ने बनाया। यानी हमारा जो संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन है, उस कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर से कुछ बातें को निकाल के, जिसको हम बोलते हैं आर्टिकल, हमें पढ़ना नहीं है। देखो मैं जो बातें अभी कर रहा हूं हमारे एग्जाम से लेना देना नहीं है, लेकिन जानना बहुत जरूरी है। जो कॉन्स्टिट्यूशन होता है ना, उसके अंदर कभी सेक्शन नहीं होता, उसके अंदर होता है आर्टिकल, ठीक है। उस आर्टिकल के पॉइंट को निकालने के बाद एक पूरा लॉ क्रिएट किया जाता है और उस लॉ को एक्ट का नाम दे दिया जाता है। क्या नाम दे दिया जाता है? एक्ट का नाम। तो ये वहीं से निकला एक, और उसको पूरा एक्ट बना दिया गया। और ये आज से नहीं चला रहा, उन्नीस सौ सत्तावन में, नाइनटीन, नहीं, उन्नीस सौ कह रहा हूं, 1857 से ही स्टार्ट था ये। और पहले भी जो होता था ना ये टैक्स, टैक्स क्यों लिया जाता था? आपको फैसिलिटी देने के लिए। पहले राजा महाराजा लेते थे, फिर गवर्नमेंट लेने लगा। सिंपल सी बात है, हम उस चीजों पे नहीं आएंगे कि टैक्स किसको दिया जा रहा है, लिया जा रहा है। सिंपल सी बात है, हम एक तो सेक्शन पढ़ेंगे इसके अंदर। सर एक एक्ट की बात करें तो पूरा एक्ट पढ़ा ही जाएगा, जब हम एक्ट पढ़ लेंगे तो ऑटोमेटिक उसके अंदर क्या कवर हो जाएगा? सेक्शन। और एक्ट के बाद हमें कुछ पढ़ने हैं रूल। सर ये रूल क्या होता है? कई बार ना सेक्शन जब बनाया जाता है तो कोई ना कोई इंसान ही बनाता है और उसको बनाते वक्त पे कुछ ना कुछ मिस्टेक कर देता है। जब कोई भी मिस्टेक्स हो जाता है, जैसे कि सपोज करो गवर्नमेंट ने कहा कि आप घर को बेचिए, और आपने अगर, मैंने क्या बताया था पीछे कि अगर आप किसी घर को बेच देते हो, जमीन को बेच देते हो तो प्रॉफिट कमाओगे, उस पर टैक्स लगेगा। गवर्नमेंट ने बोला अगर आप घर को बेचते हैं और प्रॉफिट कमाते हैं तो टैक्स लगेगा, बदले में अगर आपने घर को खरीद लिया तो आपको टैक्स नहीं देना होगा। ध्यान देना, आपने एक 5 लाख रुपए का घर खरीदा, उसे 25 लाख में बेच दिया, कमाई कितने की हो गई? आपको इसके ऊपर टैक्स देना है। लेकिन गवर्नमेंट ने कहा कि अगर आपने एक न्यू हाउस खरीद लिया, अगर 20 लाख का ही आपने न्यू हाउस खरीद लिया तो आपको टैक्स नहीं देना। गवर्नमेंट ने ये प्रोविजन करा। लोगों ने क्या करा, ये सेक्शन में लिखा था, लोगों ने क्या करा, 5 लाख का घर अगर मान लेते हैं कि 50 लाख में बेचा गया तो कमाई कितनी हुई? 45 लाख में उसने क्या करा, 20 लाख का रहने के लिए ले लिया और एक और घर ले लिया 25 लाख का, जिसको किराए पे चढ़ा दिया।
उसने बोला था घर लेना है, लेकिन उसने दो मकान ले लिए, कुछ ने क्या करा, तीन मकान ले लिए, चार मकान ले लिए। और जब income tax ऑफिसर ने पूछा कि भाई तुम्हें तो घर के बदले आप टैक्स क्यों नहीं भर रहे, आपने 45 लाख बोला कि हमने तो घर ले रखा है। तो देखा गया भाई घर लिया हुआ है, लेकिन इसने एक से ज्यादा घर लिया हुआ है। लॉ के अंदर ये बात नहीं लिखी थी कि एक घर खरीदना है कि तीन घर खरीदना है, समझना बात को, लॉ के अंदर ये बात बिल्कुल भी नहीं लिखी थी। तो लोग बाग ऐसे ले रहे थे, सरकार को लगा कि लॉ के अंदर थोड़ी कमी रह गई है, हमें क्या लिखना चाहिए, एक घर लिखना चाहिए। इस सेक्शन को क्लियरिटी करने के लिए वो रूल लेके आ जाते हैं बीच में, यानी कहीं कोई सेक्शन के अंदर कमी रह गया ना, उस सेक्शन को एक्सप्लेन करने के लिए क्या लेके आते हैं वो रूल। तो हम क्या पढ़ेंगे, रूल भी पढ़ेंगे, हम क्या पढ़ेंगे, हम सेक्शन भी पढ़ेंगे, सब सेक्शन भी पढ़ेंगे, जो ये दो चीजें मेन पढ़नी है, ठीक है ना। और सबसे पहले तो हमें बेसिक टर्म्स, अगर मैं अभी की बात करूँ तो स्टिल हमने अभी ज्यादा कुछ देखा नहीं है, बैकग्राउंड इसका अभी हम टैक्स का देखेंगे। आज मैंने कहा कि आपको कुछ ज्यादा स्टार्ट होगा नहीं, नॉर्मली चीजें देखेंगे। अब सर मैं बात करूँ, ये 1961 में बना, जब 1961 में बन गया ये, तो कुछ ना कुछ तो रहा होगा ना, कैसे बनता है हमारा ना, फैब के मंथ में, फैब के मंथ में बजट आता है। आपने सुना है कभी? फैब के मंथ में हर साल फरवरी के मंथ में बजट आता है, और इस बजट को सुनाने के लिए जो हमारा फाइनेंस मिनिस्टर होता है, एफएम जिसे हम बोल दें, हमारा फाइनेंस मिनिस्टर प्रेजेंट में कौन है बताओ? निर्मला सीतारमन फाइनेंस मिनिस्टर, और हर टाइम पे सरकार के अकॉर्डिंग बदलते रहते हैं। तो जो ये फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन, इसके पास आप देखना, पहले तो क्या था, सूटकेस लेके आते थे वो, और कई बार टैक्स देखना तो वो सूटकेस दिखाते थे इस तरीके से, पुराने कभी देखना यूट्यूब पे वीडियो दिखेगा आपको। अब वो टैबलेट लेके आने लग गए, डिजिटल इंडिया, ठीक है ना, टैबलेट लेके आते हैं। उसमें होता क्या है बेसिकली, उसमें ये दो ही चीज बताने वाली होती है उसके अंदर, पूरे दिन चार पाँच घंटे का स्पीच होता है, उसमें दो ही बातें बताती है, ये मेरे खर्चे हैं और ये मेरे इनकम है, और ये खर्चे होंगे और ये इनकम होंगे, यानी जो हो चुके उसको नहीं, बजट उसे बोला जाता है जो फ्यूचर प्लानिंग से रिलेटेड हो। तो इसको बोला जाता है, जो एक पर्चा लेके आते हैं उसे बोलते हैं फाइनेंस बिल।
अब सर खर्चे तो इसने गिनवा दिए, लेकिन इनकम कहाँ से आएगा? इनकम का सरकार का एक ही स्रोत होता है, टैक्स, चाहे वो डायरेक्ट टैक्स हो चाहे इनडायरेक्ट टैक्स हो। तो जब सरकार को लगता है हमारे कम पैसे, अभी आपने हाल फिलहाल में देखा होगा सरकार को अगर कम पड़ रहे होंगे पैसे तो जीएसटी देखा होगा, दूध पे भी लगा दिया और ब्रेड पे भी, अभी आया था ना न्यूज के दूध ब्रेड सब पे लगा दिया उन्होंने, खाने पीने की चीजों पे लगा दिया। सरकार को जब लगता है ना कि हमें पैसा चाहिए तो टैक्स का रेट बढ़ा देते हैं वो, या उस चीजों पे टैक्स लगा देते हैं, अपने आप क्या आता है, पैसा आता है और उसे इंप्लीमेंट करते हैं। ऐसी बात नहीं है कि वो अपने खाने के लिए, जैसे मान लेते हैं कि पूरे इंडिया के अंदर, पूरे इंडिया के अंदर अगर मैं बात करूं पांच से सात साल पहले एक बहुत बड़ा मुद्दा हुआ करता था कि जो यमुना है या गंगा है वो क्लीन नहीं है, हालांकि अभी भी क्लीन नहीं है, वो बस लॉकडाउन में हुआ था, क्लीन नहीं है। इसको बड़े जोर शोर से मुद्दा बनाया जाता था। गवर्नमेंट आई, बीजेपी गवर्नमेंट आई और वो यही लेके आए थे कि हम पूरे गंगा को क्लीन करेंगे, हमने क्लीन करना है अपने पांच साल में। एक उनका मैनिफेस्टो यानी एक विजन रखा कि हम पूरे गंगा जितने भी है, अब गंगा का मतलब यही नहीं है कि जो कि बनारस में है, पूरे इंडिया में बहुत जगह है गंगा, यमुना जो भी है, उनको क्लीन करना है। अब जब इसने वचन दे दिया तो अब पैसे भी तो चाहिए क्लीन करने के लिए, ऐसे थोड़ी है कि जाएंगे और उसे बाल्टी से पानी निकाला, साफ किया, फिर भर दिया, ये तो काम नहीं है। पैसा चाहिए, फंड चाहिए, करोड़ों में चाहिए। अब जब हमें क्लीन करना है, करोड़ों में पैसे चाहिए, तो उसने क्या करा, बोला कि क्लीन गंगा सेस लगा दिया, एक टैक्स, कि क्लीन गंगा टैक्स के नाम से एक परसेंट दोगे आप, यानी आपकी जितनी भी इनकम है वो पे टैक्स तो बीस परसेंट अगर हम ले रहे हैं तो बीस तो दो, एक परसेंट और बढ़ा के दो। क्यों सर? आपके लिए गंगा क्लीन करवा रहे हैं। पहले क्या था कि बच्चे पोलियो से बहुत बीमार होते थे। आप आज से मान के चलो बीस से पच्चीस साल पहले जाओ तो ऐसा कोई घर नहीं होता था जहां पे एक पोलियो का चाइल्ड नहीं होता था, बहुत पोलियो के पेशेंट होते थे। अब घर पे जबरदस्ती आके पिलाते हैं ना <laughs> और ऐड भी करते हैं। इसका पैसा कहां से आया? सरकार ने सोचा यार पोलियो तो पिलाना है, पैसा तो है नहीं, उसने एक लगाया हेल्थ सेस, जो भी income tax कमाओगे उसका एक परसेंट और बढ़ा के दो बच्चों के पोलियो ड्रॉप के लिए, यानी वो आपसे ही लेंगे। फिर अभी आया कि स्वच्छ भारत अभियान करो, स्वच्छ करो, तो उसके ऊपर भी बोला एक परसेंट और दो, किसके लिए? स्वच्छ भारत अभियान के लिए। ऐसे करते करते अभी तक भारत सरकार ने चार परसेंट इकट्ठा कर लिया एक्स्ट्रा, क्लीन गंगा के नाम पे, हेल्थ के नाम पे। उसके बाद बोला कि हर बच्चों का शिक्षा का अधिकार, हम हर बच्चे को फ्री शिक्षा देंगे। अब फ्री शिक्षा कहाँ से देंगे? टैक्स बढ़ा दिया एक परसेंट और तो टोटल चार परसेंट उन्होंने क्या करा? एक्स्ट्रा कर दिया। तो मेरा बताने का क्या पर्पस है कि गवर्नमेंट को जब भी इनकम की ज़रूरत पड़ेगी तो वो क्या करेगी? टैक्स का रेट बढ़ा देगी। और जैसे ही टैक्स बढ़ाएगा तो उसी के हिसाब से, मैंने कहा था राम है, उसी के हिसाब से राम अपना सैलरी निकालेगा ना। तो ये होता है फाइनेंस बिल, जो फाइनेंस मिनिस्टर अपने खर्चे इनकम को, इसके बाद राष्ट्रपति उसको पढ़ता है। हालाँकि आजकल नहीं पढ़ते राष्ट्रपति, क्योंकि राष्ट्रपति नाम जो बनाया गया है, वो कोई ना कोई लीडर का, पॉलिटिकल का रहता है तो राष्ट्रपति उसको पढ़ते हैं, उसके ऊपर साइन कर देते हैं। साइन करने के बाद ये पन्ना जो हमारा income tax एक्ट है, इसके अंदर चिपक जाता है और वो कानून फिर से बदल जाता है। पहले था पुराने टाइम पे 20 परसेंट का टैक्स होगा। सरकार को पैसे की ज़रूरत पड़ा, बिल लेके आए, राष्ट्रपति ने इसके ऊपर साइन किया, साइन करने के बाद ये पेज इस पे चिपक गया और इसके ऊपर फ्लूड लगा दिया गया, समझ लो आप। अब बोला टैक्स हो गया हमारा 25 परसेंट, तो अब आपको क्या पढ़ना है? 25 परसेंट के हिसाब से पढ़ना है। बना 1961 में से, तो आप बताओ क्या ये हर साल चेंज होता होगा या नहीं होता होगा? तो मोस्ट अपडेटेड होता है। और जो ये चेंजेस होते हैं ना, उसको बोलते हैं हम अमेंडमेंट। लॉ के भाषा में क्या बोलते हैं हम? जब भी कोई चीज़ बदलाव होता है तो उसे क्या बोलते हैं? अमेंडमेंट। और ये हर साल बदलता है। इसलिए income tax के मैं बुक की बात करूँ तो बुक जो होता है ना, जब कभी भी किसी भी टीचर से कॉलेज में पूछना, प्रोफेसर से पूछना, वो बोलेंगे भाई नई बुक लो, क्योंकि नई बुक के अंदर लेने का मतलब है जो नए रूल आए हैं वो बुक उसके हिसाब से प्रिंट हुआ होगा, तो न्यू बुक के अंदर अमेंडमेंट आया होगा। ये छोटे छोटे शब्द हैं, लेकिन काफ़ी बच्चे बहुत आगे ग्रेजुएट भी हो जाते हैं, उन्हें पता ही नहीं चलता ये अमेंडमेंट क्या है। तो अमेंडमेंट का मतलब क्या होता है? कानून में चेंज, बदलाव लाने को क्या बोलते हैं? अमेंडमेंट। क्वेश्चन अगर आता है कि बताइए क्या income tax एक्ट हमारा 1961 में बना था, क्या अभी तक चेंज नहीं हुआ? हर साल चेंज होता है ये, मोस्ट अपडेटेड। बस इसमें क्या करते हैं, पेज लगाते रहते हैं। इस एक्ट का नाम नहीं बदल रहे, बीच में अभी चल रहा है प्रोविज़न, इस एक्ट को वो करेंगे 2000 जब भी आएगा 22, 23, 24 बदलना होगा तो वो बदल देंगे। जैसे कंपनीज़ एक्ट याद है आपको 1956 हुआ करता था और 56 से लेके 2013 में बदला गया, 50-60 साल के बाद। सेम इसको भी बदल दिया जाएगा कभी ना कभी, ठीक है। तो हमारा income tax बनता कैसे है? हर साल फाइनेंस मिनिस्टर आते हैं और वो क्या करते हैं, फाइनेंस बिल लेके आते हैं और उस बिल के अंदर क्या होता है, खर्चे और इनकम की डिटेल। और हमें खर्चे से कोई मतलब नहीं है, हमारे लिए इनकम की टेंशन है, किस कहाँ से वो इनकम कमाएगी, इसका मतलब वो टैक्स रेट बदली हुए उसने। पहले क्या था, मैं सिंपल सी बात करूँ, पहले आ, हमारा फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करते थे निर्मला सीतारमन से पहले कौन थे? अरुण जेटली। अब तो नहीं है।
शेयर्स को बेचने खरीदने पे कोई टैक्स नहीं हुआ करता था। अरुण जेटली का जो लास्ट था फाइनेंस बिल, उसमें उन्होंने कहा कि आप शेयर्स को बेचोगे खरीदोगे उस पर भी टैक्स लेंगे, पैसे की जरूरत पड़ी होगी, उन्होंने क्या करा, टैक्स लगा दिया। अब उस दिन के बाद से आज तक हर शेयर बेचने खरीदने पर टैक्स लिया जाता है। तो ये एक्ट जो है ना हमारा मोस्ट अपडेटेड एक्ट, एक्ट है। तो अभी तक हमने, फिर अगेन मैं कहूँगा, हमने कुछ स्टार्ट नहीं किया। हमने क्या देखा सर, हमने सिंपल सिंपल से पॉइंट्स की मैं बात करूँ तो हमने देख लिया कि हमारा income tax है, income tax में एक डायरेक्ट टैक्स है, इनडायरेक्ट टैक्स है। इनडायरेक्ट टैक्स का मतलब जीएसटी, जीएसटी हम बिल्कुल नहीं पढ़ने वाले, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, ये खर्चे के ऊपर लगता है और ये किस पे लगता है, इनकम। आपके कमाई के सोर्सेस, कमाई के हेड्स बोलूं तो ये पाँच ही है। आप कोई भी इनकम दिमाग में सोच लो, मैं बताऊँगा इस पाँच में ही है। सैलरी सोचोगे यही आएगा, बिजनेस सोचोगे यही आएगा, कोई भी सोच लो, शेयर सोचोगे कैपिटल गेन में डाल दिया है, कहाँ गया कहाँ गया, ये रहा, फिक्स एसेट्स हो जाता है, शेयर्स भी हमारा एसेट्स का पार्ट होता है। कोई भी इनकम सोच लो इसी पाँच में आएगा। इस पाँच चैप्टर को हेल्प करने के लिए कुछ और भी चैप्टर है जो कि पढ़ेंगे। पहले तो हमने ये देखा, इसके बाद क्या देखा, हमारा क्या income tax है, इसके अंदर हमें सेक्शन पढ़ना है, इसके अंदर हमें रूल पढ़ना है, एक्ट क्या होता है, एक्ट तो पूरा ही हमें पढ़ना पड़ेगा इसके अंदर। और साथ के साथ ये income tax बनता कैसे, फाइनेंस बिल आता है, फाइनेंस बिल के साथ साथ हमें क्या करते हैं, उसके अंदर कुछ खर्चे और इनकम का आता है, राष्ट्रपति उसके ऊपर साइन करता है, साइन करने के बाद हमारा income tax में बदलाव हो जाता है, जिस बदलाव को क्या बोलते हैं हम, अमेंडमेंट। क्या बोलते हैं हम, अमेंडमेंट, चेंजेस आ जाना, ठीक है। तो अभी तक कुछ बताया नहीं इतना खास। जिस बच्चे का कुछ बच्चों का डाउट आ रहा है सर नो वॉइस, चेक करिए, मेरे हिसाब से तो वॉइस आ रही है, शायद वहाँ से कुछ दिक्कत हो। इंद्रजीत आप कह रहे हैं नो वॉइस, बताइए वॉइस आ रही है या नहीं आ रही तो हम स्टार्ट करें थोड़ा। बाकी जो भी स्टूडेंट है ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम। सब्जेक्ट भी नया, क्लास नोट्स ऐसा रहेगा, देखिए जितने क्लास के नोट्स हैं आपके नोट हो जाएँगे वो ठीक है, क्लास के नोट हो जाएँगे ठीक है। कई बार क्या हो सकता है कि मैं ज्यादा लिखवाऊं तो मैं उसके पीडीएफ आपको सेंड कर दिया करूँगा, जो कि अगली क्लास में आपने नोट करके आना है। डेली का काम आपने डेली रिवाइज करके आना है, क्योंकि आप ये पूरा का पूरा प्रोविजन बेस है, पूरा का पूरा प्रोविजन का मतलब एक नया वर्ड आ गया प्रोविजन, मतलब इसके अंदर लॉ अगर आपको पता है तो आप कर पाओगे। जैसे फॉर एग्जांपल बोला गया कि अगर आपकी पाँच लाख रुपए की इनकम है तो आपको टैक्स नहीं देना, अगर पाँच लाख एक रुपए भी होता है तो आपको टैक्स देना है। अगर आपको ये बातें याद नहीं रही तो आप टैक्स निकाल ही नहीं पाओगे। तो इसके अंदर क्या है, आपको जो बातें सिखाई जाएगी, जो बातें बताई जाएगी, डेली बेसिस पे आपको रिवाइज करना है इसको, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आगे। कुछ बेसिक टर्म, मैं सेक्शन भी कोट करूंगा, याद भी हो जाएगा। कुछ बच्चे कह रहे हैं जो वीडियोस पहले हैं वो लास्ट ईयर के डेमो पड़े होंगे, उनको बिल्कुल भी नहीं देखना आपको, क्योंकि अमेंडमेंट होता है तो करते हैं, कट करते हैं, कट करते हैं, कट करते हैं, कट करते हैं। आपको, आपको देखिए, देखिए बुक applicable first first four nineteen sixty two बाद हमारा कानून 1961 में बन चुका था, लेकिन लागू कब हुआ? 1900। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों होता है? और बिल्कुल समझ में भी आ जाएगा आपको। मान लीजिए एक ये साल है, हमारे पास एक कोई भी ईयर मान लेते हैं हम, फॉर एग्जाम्पल हमने माना एक चार दो हजार बीस। सर ये साल कब खत्म होगा? इकतीस तीन दो हजार इक्कीस में खत्म हो जाएगा ना। ये एक पूरा हमारा साल है जो कि यहां पे शुरू हो रहा है और यहां पे खत्म हो रहा है। मान लेते हैं आप जो हो, आप एक व्यक्ति ऐसा है जो कि जॉब भी कर रहा है, जिसका रेंट से भी इनकम आता है, जिसका बिजनेस भी है और जिसका अदर सोर्स भी है। बहुत सारे इनकम है एक व्यक्ति का जो आपके सामने मैंने दिखाया है। अब ये व्यक्ति पूरे साल इनकम कमा रहा है, पूरे साल, ठीक है। और मैं ये मान के चलता हूं 31 मार्च 2021 को कुछ ऐसे बिजनेस है जो कि 12 बजे भी बिजनेस हो रहा होता है, जितने भी ऑनलाइन है, जैसे कि फ्लिपकार्ट है, जब नींद नहीं आते कुछ ऑर्डर ही कर देते हैं, और जब सुबह पता चलता है हमें कि ऑर्डर कर दिया यार फालतू में, कैंसिल भी कर देते हैं, ठीक है ना। तो हम रात को 12 बजे तक भी बिजनेस करते हैं और कई तो पूरा बिजनेस चलता रहता है। मैं एक बात बोलता हूं कि आपको टैक्स पता है किस पे देना है? अपने किस पे देना है आपको टैक्स? अपने प्रॉफिट पे देना है टैक्स। और सर प्रॉफिट के लिए आपको प्रोसेस पता है आपको अकाउंट्स का क्या प्रोसेस होता है, आपको थोड़ा बहुत याद हो? पहले जर्नल, फिर लेजर, फिर और इसके बाद फाइनल निकलता है। ये प्रोसेस है, इसके बिना हम नहीं निकाल सकते नेट प्रॉफिट अकाउंटिंग में, आप जानते भी हो। आपका अगर यहाँ पे सेल हुआ है तो पॉसिबल है कि आप जर्नल बना लोगे, आप लेजर भी बना लोगे, आप प्रॉफिट एंड लॉस बना लोगे। लेकिन सरकार ने बोला एक साल की कमाई पे सेल देना है, टैक्स देना है। मान लो सरकार बोलता कि आपने जो पूरे साल में कमाया है आपको 31/3/2021 को टैक्स जमा करना है, लास्ट डेट है। हमने क्या करा, आपको साल में कभी भी पैसे कमाओ हम आपको परेशान नहीं करेंगे, अप्रैल में कमाओ, मई में कमाओ, जून में कराओ, जुलाई में, कभी परेशान नहीं करेंगे। साल के लास्ट डेट पे आप टैक्स जमा कर दो। आप बताइए क्या पॉसिबल है कि साल की लास्ट डेट पे हम टैक्स को जमा कर पाए? जवाब है नो। सर नो क्यों? क्योंकि रात को 12 बजे भी आप सेल कर रहे हो, क्या एक सेकंड के अंदर आप जर्नल कर लोगे उसकी? क्या ट्रायल बना लोगे? क्योंकि जब तक आप प्रॉफिट नहीं निकालोगे तो आप तब तक टैक्स नहीं दे सकते सर, है ना, तब तक टैक्स। यानी सरकार अगर इस डेट पे डेट रखता तो आप टैक्स को नहीं भर पाओगे। अब बताओ आपको टैक्स इसका मतलब देना पड़ेगा या नहीं देना पड़ेगा? देना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या होना चाहिए, आप लॉजिक बताओ, खुद सोचो क्या होना चाहिए। आपको थोड़ा सा वक्त देना चाहिए सरकार को। किस चीज का वक्त चाहिए भाई आपको? जो आपने यहाँ से लेके यहाँ तक अर्निंग किया है उस अर्निंग के कैलकुलेशन के लिए वक्त चाहिए आपको। अब इस डेट से आप ध्यान से सोचो तो सर ईयर ही बदल जाता है यहाँ से, तो 1/4/2021 और ये ईयर जो खत्म होगा ना 31/3/2022। आपने गवर्नमेंट से बोला कि सर हमें चाहिए थोड़ा सा वक्त। किस लिए वक्त चाहिए आपको बताओ? कैलकुलेशन के लिए। क्या इसमें कोई गलत भी है? नहीं, जेन्युइन चीज है। आप इस दिन पे पैसे कमा रहे हो तो एकदम से थोड़ी ना दे सकते हो। सही बात है भाई, आपको वक्त चाहिए। कैलकुलेशन को ना एक और वर्ड होता है हमारा, इंग्लिश का कह लो टैक्स का कह लो, असेसमेंट।
असेसमेंट। कैलकुलेशन को हम थोड़ा मॉडर्न नाम दे देते हैं असेसमेंट। इसका मतलब एक बात तो क्लियर हो गया, एक बात तो तय हो गया कि हम जिस साल पैसा कमाते हैं उस साल टैक्स भर ही नहीं सकते, क्योंकि हम अगले साल पहुंच जाते हैं कैलकुलेशन करते करते। तो जिस साल पैसा कमाया जाता है उस साल पे टैक्स कभी भी नहीं दिया जाता। हम उसके ऊपर टैक्स कब भरते हैं? ये वाला साल कौन सा साल आ गया? नेक्स्ट ईयर आ गया ना ये। तो आपने कमाया 20 और 21 में टैक्स, भरोगे कब? क्या आप 20 21 के अंदर टैक्स को भर पाओगे? आप भरोगे कब? 21 और 22 में। बड़ी सिंपल सी बात है, यानी आप भरोगे कब? 21 एंड 22 में। एक सेकेंड, ठीक है। जितने बच्चे चाहे आप अभी बैठे हो ऑफलाइन में, चाहे बच्चे लाइव हैं, मुझे सिंपल सी बताना, क्या इससे एग्री करते हो कि सर जिस साल पैसा कमाया जाता है उस साल टैक्स हम कब देते हैं? अगले साल। अगले साल का वक्त क्यों मान रहे हो? कैलकुलेशन के लिए टाइम मांग रहे हो। कैलकुलेशन जब यहाँ पे बैठ के आप कैलकुलेशन कर रहे हो तो क्या इस साल की इनकम पे कैलकुलेशन कर रहे हो या पिछले साल की? और पिछले साल को क्या बोलते हैं? और जिस साल कैलकुलेशन कर रहे हो उसको अकाउंटिंग वर्ड में क्या बोला जाता है? असेसमेंट बोला जाता है। तो ये वाला साल बोल देते हैं हम, सिंपल सी बात है, असेसमेंट ईयर। प्रीवियस ईयर कौन सा होता है? जिस साल हमने इनकम कमाया है, जिस साल पैसा हमने अर्निंग किया है। और असेसमेंट ईयर होता है जिस साल बैठ के हम उसको गिनते हैं, कैलकुलेशन करते हैं, है ना। तो प्रीवियस ईयर में हम पैसा कमाते हैं और असेसमेंट ईयर में हम टैक्स को भरते हैं। जो टैक्स एप्लीकेबल होता है ना, जो टैक्स इस साल यहां पे फेब के मंथ में बोला गया होगा, जो यहां पे फेब के मंथ में बोला गया होगा, यहां पे फेब के मंथ में मान लेते हैं हमारे जो भी फाइनेंस मिनिस्टर उसने बोला कि टैक्स को 50% करो रेट को, तो हम इस साल तो नहीं लगा सकते उसको। जिस साल कैलकुलेट करोगे उसी साल लगाओगे ना, यानी वो 50% का रेट कब अप्लाई करोगे आप? नेक्स्ट ईयर में। अब आप समझो ये टैक्स अप्लाई कब से हुआ, पढ़ना जरा। 1961 में क्या हुआ था?
बन गया था। अप्लाई कब हुआ था? क्योंकि जब आप कैलकुलेशन गुणा भाग गणित इनकम निकालोगे तभी तो अप्लाई करोगे। तो इसलिए ये एक्ट बन के तैयार हुआ था इकसठ में, और इकसठ में पॉसिबल ही नहीं था, बनाते ही हम बोले कि लगाओ। मैं अगर बोलता बनाते ही लगाओ तो बोले, सामने वाला बोलता है पहले कैलकुलेट तो करने दो, और कैलकुलेट कब होता जाके? अगले साल में, इसलिए अप्लाई कब हुआ ये? तो आप बुक कोई भी उठाओगे वहां पे मिलेगा आपको कि हमारा income tax एक्ट बनाया गया 1961 में, लेकिन अप्लाई कब हुआ 1960। यानी अब यहां पे दो टर्म्स और मैंने बताए आपको, एक क्या बताया मैंने आपको सर, प्रीवियस ईयर क्या होता है, जिस साल in which year income is earn, वो साल जिस साल पैसे कमाया जाता है that is a previous year. लेकिन हम नॉर्मल लाइफ में सोचते हैं प्रीवियस ईयर का मतलब पिछला साल, यहां पे आपको प्रीवियस ईयर का मतलब समझना है, जिस साल पैसे कमाए जाते हैं उसको बोलते हैं हम प्रीवियस ईयर। असेसमेंट ईयर जिस साल कैलकुलेट किया जाता है। अब मैं असेसमेंट ईयर की डेफिनेशन देखो बताऊं ना, अगर असेसमेंट ईयर वो ईयर होता है जो प्रीवियस ईयर के बाद आता है, बोल सकता हूं असेसमेंट ईयर कौन सा है जो प्रीवियस ईयर। लिख के आना ये डेफिनेशन, लॉ पढ़ोगे लॉ में भी यही लिखा हुआ है, और ये डेफिनेशन एग्जाम में आएगा, what is the meaning of previous year या what is the meaning of assessment year. तो बताना है assessment year that year which is come after the previous year. और आप मुझे दूसरी चीज बताना, देखो दूसरी चीज पूछ रहा हूं, प्रीवियस ईयर आपने बता दिया, previous year is that year in which year income is earn, simple सी बात है, ठीक है। दूसरी चीज बताना, यहां से यहां तक कितने महीने हैं आप मुझे बताना, सिंपल सी बात है। अगर मैं यहां से यहां तक आपसे पूछूं कितने महीने हैं यहां से यहां तक, तो आपका जवाब आएगा सर यहां से यहां तक है, सिंपल सी बात है। और आप मुझे जवाब दो यहां से यहां तक कितने महीने हैं, अगेन जवाब आएगा सर यहां से यहां भी बारह है। अगर मैंने बिजनेस स्टार्ट किया होता यहां पे, मान लेते हैं मैंने बिजनेस स्टार्ट किया एक जैन 2021, तो खत्म कहां होता? खत्म तो यही होगा ना। तो अब इनकम कहां से कहां तक कमाया जा रहा है, इसका टैक्स कहां भरेंगे हम? फिर से हमें समय चाहिए या नहीं चाहिए? चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि भाई एक साल के लिए ही समय दिया जाएगा, आप इवन दो एक दिन के लिए तब भी आपको समय, इसके लिए भी समय चाहिए आपको। तो अब ये वाला साल कौन सा साल माना जाएगा? अब ये कितने महीने का हो गया? दो महीने नहीं, तीन महीने। लेकिन असेसमेंट ईयर बताओ कितने महीने का है? यहां से शुरू हुआ ना हमारा असेसमेंट ईयर, यहां से शुरू हुआ तो कितने महीने का है?
एक कमाल की बात देखिए आपने, प्रीवियस ईयर 12 का था तो असेसमेंट ईयर 12 का था। प्रीवियस ईयर आपने बोला सर तीन महीने का, लेकिन असेसमेंट ईयर, यानी इससे एक बात प्रूफ हो जाता है, previous year can be 12 month और less than 12 month, but assessment year always equal to. Question आता है कि हमारा प्रीवियस ईयर जो है वो 12 मंथ से कम हो सकता है, लेकिन असेसमेंट ईयर जो है वो ऑलवेज 12 मंथ का आता है। कमेंट करिए, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे। तो प्रीवियस ईयर सर 12 मंथ से कम क्यों होता है बता सकते हो? क्योंकि बिजनेस कभी भी स्टार्ट हो जाता है, due to short duration start business, या कभी भी स्टार्ट होता है, तो उसके वजह से। अब एक क्वेश्चन अभी तक किसी ने नहीं पूछा, मैं सोच रहा था कि आप में से कोई ना कोई पूछे मैं जवाब दूं, लेकिन आपने नहीं पूछा तो फिर भी मैं आपको बता देता हूं। आपने बोला कि सर हम यहां से यहां तक, यहां से लेके यहां तक पैसे को कमाएंगे और हमें जो आप समय देंगे उस साल को बोलेंगे कैलकुलेशन, लेकिन एक डेट आपको पता होना चाहिए कि समय कितना दे। आप बोलोगे कि सर मेरा समय खत्म नहीं हो रहा, आगे जाने दो, साल बढ़ाते जाओगे। सरकार का एक लाइन होता है जिसे बोलते हैं लास्ट डेट। जैसे कि अगर आप अकेला व्यक्ति हो, कुछ है, दो डेट हैं, अगर आपको कैलकुलेशन की टाइम की मैं बात करूं ना, सपोज करो, सपोज करो आपको यहां टाइम दिया गया, यहां टाइम दिया गया, ठीक है, तो आपको जो गवर्नमेंट है ना, जो टाइम देगा ना, ऑलवेज देगा आपको 31 जुलाई, यानी 31 मार्च तक की इनकम पे 31 जुलाई तक कैलकुलेशन कर लेना, तो हम आपसे कुछ भी नहीं बोलेंगे। 31 जुलाई के बाद अगर आपने कैलकुलेशन करके लेके आए, टैक्स तो लेंगे, साथ के साथ हम फाइन भी लेंगे। यानी आपको टैक्स कब भरना होता है, जिस साल कमाते हो उस साल तो नहीं भरना, नेक्स्ट ईयर के कब तक भर देना है, इसको ड्यू डेट बोला जाता है। इसको बोला जाता है जिस साल आपका income tax देना बनता है, जिस डेट पे आप जमा कर दो, इसको क्या बोला जाएगा। तो ड्यू डेट ना हमारे पास दो होते हैं, एक होता है 31 जुलाई, जो कि आपके सिलेबस के अंदर हर बार 31 जुलाई का ही डिस्कशन होगा, क्योंकि हम जो पढ़ रहे हैं ना income tax, वो सिंगल पर्सन का पढ़ रहे हैं, हम कंपनी का income tax नहीं पढ़ रहे, हम कॉर्पोरेट्स का नहीं पढ़ रहे, हम पार्टनरशिप फर्म का तो पढ़ेंगे लेकिन और अदर चीजों का नहीं पढ़ रहे, ठीक है ना। तो हमें क्या याद रखना है, ड्यू डेट क्या है, 31 जुलाई। हाँ, सरकार इसको चाहे तो टाइम को हर साल बढ़ा देता है, ड्यू टू मान लेते हैं सर्वर ही डाउन हो गया 31 जुलाई को, होता है ना, रिजल्ट नहीं निकल रहा था अभी, जैसे रिजल्ट आता है तो सर्वर डाउन हो गया, तो सरकार हो सकता है बोल दे कि भाई अब इकतीस अगस्त कर दिया। कंपनी के केस में कुछ केसेस में सरकार ने, क्योंकि जो सिंगल पर्सन है ना, इसको कम गुणा भाग करना है, गुणा भाग से मतलब समझ रहे हो, इसको कम कैलकुलेशन करना है, कम कैलकुलेशन करना है, इसलिए इसको दिया गया भाई इकतीस जुलाई तक भर दो। लेकिन जो कंपनी है, जो कंपनी है इसके पास कैलकुलेशन ज्यादा होगा, इसको थोड़ा और वक्त दे दिया गया तीस सितंबर। अभी तीस सितंबर आने वाला है ना, अभी तीस सितंबर तक का रिटर्न फाइल करने का जो बच्चे सीए फर्म वगैरह में काम करते होंगे उनका अब जीना हराम होने वाला है, वक्त नहीं मिलेगा एक टाइम का भी, क्योंकि तीस सितंबर कंपनी की रिटर्न की टाइम आ रही है। हो सकता है उनको पच्चीस अगस्त तो चला गया, तीस सितंबर एक महीना बचा, हो सकता है पच्चीस सितंबर के बाद घर ही ना आए वो बच्चा जो सीए फर्म में काम करते हैं, क्योंकि दिन रात काम करना पड़ता है। इस डेट से जब आप आगे जाओगे ना तो income tax की मर्जी एक लाख रुपए का फाइन लगाए, income tax की मर्जी है पाँच हजार रुपए का फाइन लगाए, तो बहुत हैवी फाइन लग जाते हैं। तो आपको सारा का सारा कब खत्म करना होता है, तीस सितंबर। अभी तक हमने क्या क्या देखा कंक्लूजन के तौर पे देखते हैं। Sir number one assessment year देख लिया। असेसमेंट ईयर कौन सा ईयर होता है? जो प्रीवियस ईयर के बाद आता है, जिसमें हम टैक्स को कैलकुलेट। प्रीवियस ईयर कौन सा ईयर होता है जिसमें पैसे को ड्यू डेट कौन सा होता है, वो लास्ट तारीख जिस डेट पे हमें टैक्स को भरना है उसे क्या बोलेंगे हम, ड्यू डेट बोलेंगे। इसके साथ साथ हमने यहाँ पे और क्या देखा, ड्यू डेट दूसरा भी है एक, वो कौन सा है हमारा तीस सितंबर। और हमने ये भी देखा कि प्रीवियस ईयर जो होता है ना वो बारह महीने का भी हो सकता है और बारह महीने से, लेकिन असेसमेंट ईयर तो हमेशा बारह महीने का। चाहे बिजनेस आप एक दिन पहले स्टार्ट करो तब भी आपको असेसमेंट ईयर अगले पूरे साल को बोलेंगे। कुछ बच्चे पूछते हैं सर आपने तो बोला इस डेट तक टैक्स भर दो, तो इसे असेसमेंट ईयर क्यों बोल रहे हो, असेसमेंट क्वार्टर ईयर क्यों नहीं बोल रहे, तो तीन ही महीने हो रहे हैं। लेकिन ईयर हम पूरा कंसिडर करेंगे, ठीक है ना, हम पूरा ईयर बताते हैं एक पर्टिकुलर, ठीक है। एक बात और देखते हैं, चलिए आगे। सिंपल से बात का मेरे जवाब दीजिएगा। आपने अभी बताया सर, आपने बताया जैसे कि एक चार अगर 2021 हो और इकतीस तीन दो हज़ार बाईस हो, तो बहुत सिंपल सी बात बताया आपने, इस साल आप इनकम को कमाइए, लेकिन इस साल टैक्स को भरेंगे या नहीं भरेंगे? नहीं भरेंगे। आपको थोड़ा वक्त मिलेगा और वक्त मिलेगा यहाँ पे आराम से बैठ के कैलकुलेशन करिए और आप इसको भर दीजिए।
लेकिन विजय माल्या जैसे लोग क्या करते हैं पता है, इस साल कमाते हैं और इसी डेट पे वो भाग जाते हैं इंग्लैंड। अब सरकार भी बोलती है वो आएगा तो टैक्स देगा, सुप्रीम कोर्ट बोलती है कि भाई आ जाओ टैक्स का पैसा दे दो, वो बोलता है मैं नहीं आ रहा, तो सरकार को टैक्स मिल पाएगा ऐसे सिचुएशन में? तो इसके एक्सेप्शन केस भी है, कई बार जिस साल पैसे कमाओगे उसी साल भरना पड़ेगा। आपके लिए ये वाला जो समय है ना, ये नहीं है आपके लिए ये वाला समय। ऐसे कुछ केसेस हैं सर, ऐसे कौन-कौन से केसेस हैं? अगर आप इंडिया से, इंडिया को छोड़ रहे हो परमानेंटली, तो आपको इंडिया से बाहर तभी फ्लाइट में बैठने दिया जाएगा। इंडिया से मतलब जब फ्लाइट में जाओगे पहले दिखाओगे पासपोर्ट, फिर दिखाओगे income tax रिटर्न कि आपने अगर इस डेट पे जा रहे हो छोड़ के, तो भैया आप पहले इतने दिनों का अपना कैलकुलेशन करिए, दिन रात मेहनत करके, और रिटर्न दिखाइए तब जाइएगा। क्योंकि आप एक बार परमानेंटली इंडिया से छोड़ के चले गए, फिर हम आपको फोन करते रहेंगे और आप फोन नहीं उठाएँगे, आप आएँगे नहीं, तो वो काम नहीं चलेगा। समझ में आई बात आपको? देखो हर चीज के पीछे लॉजिक है और ये होना भी चाहिए। अब एक क्वेश्चन रेज होता है, सर सरकार को कैसे पता चलेगा परमानेंटली जा रहा है वो? जब पासपोर्ट होता है उस पर स्टैंपिंग होती है, जो वीजा होता है उस पर क्लियरली हर तरीके का होता है, विजिटिंग के लिए अलग होता है आपका, जॉब के लिए अलग होता है, परमानेंट लीविंग का अलग होता है। तो एक तो अगर आप इंडिया से परमानेंट छोड़ के जा रहे हो तब आपके लिए असेसमेंट ईयर, प्रीवियस ईयर दोनों क्या रहने वाला है, सेम। दूसरा, आप बिजनेस को डिसकंटिन्यू कर रहे हो, मैं सारी चीजों का नोट्स दूँगा, सारी चीजों का मैं प्रॉपर नोट्स दे दूँगा, नोटिंग करने की टेंशन मत लेना, जो मोटी मोटी बातें वो नोट कर लेना वो। एक सेकेंड, ट्वेल्व ट्वेल्व ट्वेल्व, चलिए कोई नहीं, रिकॉर्डिंग आपको मिल जाएगा।
तो आपको मैं क्या बता रहा था, क्या पॉइंट चल रहा है यहाँ पे कि सर कई बार ऐसा होता है कि प्रीवियस ईयर जो है हमारा और वही क्या बन जाता है हमारा, एक चीज बताना भूल गया मैंने, पी वाई लिखा, देखा प्रीवियस ईयर को पूरा फुल फॉर्म में लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, पी वाई भी आप लिख सकते हैं एग्जाम में, स्टैंडर्ड है। और असेसमेंट ईयर को आप क्या लिख सकते हैं, ए वाई। अगर मैंने बोला असेसमेंट ईयर आप 21-22 का टैक्स निकालिए, तो क्या आप 21-22 की कैलकुलेशन करने बैठोगे या फिर 20-21 की कैलकुलेशन करने बैठोगे? मैंने बोला असेसमेंट ईयर आप 20 या 21 और 22 का टैक्स निकालिए, तो असेसमेंट ईयर का मतलब अगला साल जिस साल कैलकुलेशन, इस साल का टैक्स निकालने का मतलब आप कैलकुलेशन तो यहाँ का करोगे, तो इसका मतलब आप सारा हिसाब किताब कब का लोगे, इस बात का ध्यान रखना। एग्जामिनर अगर बोलता है प्रीवियस ईयर 20-21 का निकालो, तो हिसाब किताब कौन सा निकालोगे, 20-21 का ही निकालोगे ना। अगर असेसमेंट ईयर बोला जाए तो एक साल पीछे का सारा हिसाब किताब निकालना है, और अगर प्रीवियस ईयर बोला जाए तो उसी टाइम का निकालना है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं सर, एक तो ये पॉइंट हो गया हमारा, इंडिया से परमानेंटली लीव कर दे, दूसरा बिजनेस डिसकंटिन्यू हो जाए, तीसरा डिसोल्यूशन कर दे, आपका फर्म आपने बंद कर दिया, डिसोल्यूशन कर दिया। कुछ ऐसे बिजनेस भी होते हैं जो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होते हैं। सर शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए कौन सा बिजनेस होते हैं, जैसे कि कोई क्या करता है मेले वगैरह में लगाता है, उसके बाद फिर नहीं लगाता, सीजनल बिजनेस बोल सकते हो। उनको भी बोला गया कि भैया आपको अभी टैक्स देना है, आपके लिए कोई असेसमेंट ईयर का प्रोविजन नहीं है। कुछ ऐसे भी होते हैं जो इंडियन शिप पे हो, चाहे आपका जो, अ, इंडियन शिप कह रहा हूं, जो कि बाहर के शिप होते हैं, तो शिप पे पता है कैसे काम चलता है, अगर यहाँ से यूएसए माल भेजना तो 3 से 4 महीने लग जाएंगे। अगर बाय एयर जाता है तो, तो फटाफट चला जाएगा 1 से 2 दिन में, लेकिन बाय शिप जाता है तो आप देखोगे समुद्र के रास्ते से जाता है, 2-2 3-3 महीने क्या करते हैं वो शिप पे रहते हैं। तो अगर कोई बाहर के शिप पे काम कर रहा हो तो ऐसे लोगों को भी अपना असेसमेंट ईयर नहीं, उसको उसी टाइम टैक्स देके जाना होगा। मैं हर किसी का प्रॉपर डेफिनेशन दूंगा और प्रॉपर तरीके से मैं बताऊंगा कि काम कैसे करना है इसको। समझ में आ रही है बात आपको? तो अभी आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना किसका क्या डेफिनेशन रहेगा, वो सारे मैं आपको अभी पीडीएफ दे दूंगा। फिलहाल बुक की बात करें तो बुक कौन सा रहेगा सर, ग्रीस आहूजा। दो बुक du के अंदर चलता है हमारा, एक ग्रीस आहूजा, दूसरा चलता है हमारा वीके सिंघानिया, जो income tax का पूरे दिल्ली यूनिवर्सिटी की बात करूं या पूरे इंडिया की बात करूं, ये दो बुक बहुत ही फेमस रहता है जो कि चलता है। मैं अभी फिलहाल जो नोट्स होंगे ना वो मैं अपने पीडीएफ तो दूंगा ही दूंगा, बाकी क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए भी मैं पीडीएफ दूंगा और साथ में कुछ रेफरेंस के लिए मैं इस बुक का प्रेफर करूंगा। अभी मार्केट में बुक नहीं आई हो, मे भी पॉसिबल है कि नहीं आई हो, थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि बुक क्या होता है हर साल चेंज होता है, तो चेंज होके प्रिंट होने में अभी जाओगे दुकान पे शायद आपको बोले पिछले साल का चल जाएगा, बिल्कुल नहीं लेना क्योंकि काम का ही नहीं है।
income tax बदल गया होगा, कुछ ना कुछ चेंजेस आया होगा, हमें तो नए वाला पढ़ना है। तो जब तक हम नोट से पढ़ेंगे, मैं जो बच्चे लाइव में उसके लिए मैं नोट्स कंटेंट में डालता रहूंगा, और फिर जो बच्चे यहाँ पे मैं या तो प्रिंट आउट दे दूं आपको या फिर मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर दूं। ज्यादा नहीं, आठ से दस दिन में मार्केट में या तो आ भी गई हो, क्या पता बुक लिया होगा, उसके अकॉर्डिंग चलेंगे, ठीक है ना। अब बात करते हैं इन थ्योरी की। ये सारे के सारे थ्योरी का काम ना मैं आपको पीडीएफ भेज दूंगा जिसमें से आपको नोट करना है। आज का क्लास को अगर हम कंक्लूड करें, ज्यादा मैंने बोला दो घंटे की क्लास रखूंगा मैं, आज की क्लास को कंक्लूड करूं तो पहली क्लास है, ज्यादा लंबा खींचने की जरूरत नहीं है। आज की क्लास में हमने क्या सीखा सर? असेसमेंट ईयर सीखा, याद नहीं किया, सेक्शन नहीं देखा, वैसे तो सेक्शन टू के अंदर आता है लेकिन अभी हम बाद में बात करेंगे। हमने थोड़ा थोड़ा बेसिक बेसिक नॉलेज लिया, एक असेसमेंट ईयर क्या होता है मोटा मोटा पता चला, ड्यू डेट क्या होता है, प्रीवियस ईयर क्या होता है, अमेंडमेंट क्या होता है, एक्ट क्या होता है, income tax उन्नीस सौ इकसठ में बन गया तो लगा क्यों उन्नीस सौ बासठ के अंदर, इसके बाद कुछ और भी छोटी छोटी फाइनेंस बिल क्या होता है, ये सारी चीजें हमने देखा। फाइनेंस बिल कब बन जाता है हमारा income tax के अंदर, जब राष्ट्रपति उसके ऊपर साइन कर देता है, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि सर इसमें से कुछ बेसिक बेसिक चीजों को नोट कर लेना चाहिए, एक तो ये चैप्टर वाला समरी तो मुझे मेरे हिसाब से ये पांच चैप्टर हम पढ़ेंगे जो कि नोट कर लेना चाहिए, तो फटाफट आप नोट कर लीजिए, अदरवाइज मैं आपको इसका पीडीएफ सेंड कर दूंगा पूरे का।